पहले मैं हिंदी गानों की बात करता हूँ। Monica oh my darling, Sheila Sheila की जवानी, मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। अब भोजपुरी गानों पे आता हूँ। बगल वाली जान मारे ले, लुलिया, चाची के बाची, इन गानों में किस शीला की बात हो रही है, किस मोनिका की बात हो रही है, किस मुन्नी की बात हो रही है, किस चाची की बाची की बात हो रही है, किस लुलिया की बात हो रही है, किस रिंकिया की बात हो रही है। ये कॉमन है। इन गानों में किसी पे आप उंगली नहीं उठा सकते कि इनको इंडिकेट किया गया है। फर्क यही है, गानों में किसी व्यक्ति विशेष का नाम लेना और साथ में उसका फोटो लगाना, क्या यह सही है या गलत? आप लोग खुद सोचें और मुझे बताएं कि गलत है कि सही है। बहुत सारे ऐसे लोगों का और पत्रकार भाइयों का भी कहना है कि खेसारी लाल यादव ने भी जो है नाम ले लेके गाना गाया है। मैं मानता हूं और भी सारे सिंगर लोगों ने गाना गाया है नाम पे, लेकिन उन लोगों ने किसी का फोटो तो नहीं लगाया ना। गलत यहां पे है, बात समझने की है। देखिए बात क्या होता है, समझना सबसे बड़ी चीज होती है कि समझना होता है। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि किसी को यहां पे डायरेक्ट प्रताड़ित किया जा रहा है, ऐसा ना करें। और मुझे चाहिए कि हमारे जो इंडस्ट्री के लोग हैं और हमारी जो ऑडियंस है, हमारे जो फैंस है, उनको भी चाहिए कि ये चीज़ समझे कि ये बात इतना तूल क्यों पकड़ रहा है। भाई तूल इसलिए पकड़ रहा है क्योंकि किसी के पर्टिकुलर नाम को यूज किया गया, नाम के साथ उसका फोटो भी लगाया गया है। ये गलत है। तो सो प्लीज मैं यही आप लोगों से विनती करूंगा, निवेदन करूंगा कि आप लोग सबकी इज्जत करें। जब हम आपकी इज्जत करेंगे तो आप हमारी इज्जत करेंगे, ये जाहिर सी बात है। Give and take, tit for tat. तो सो प्लीज जो ऐसे गाने गाते हैं, किसी का नाम लेते हैं और फोटो लगाते हैं पर्टिकुलर, वो गलत है। नहीं तो ऐसे तो मुझे लगता है कि हिंदी में, भोजपुरी में कितने ऐसे गाने हैं नाम को लेके, लेकिन किसी का उस नाम के साथ उसका फोटो नहीं लगा है, इसलिए वो गलत नहीं है। गलत यहां है कि जो है खेसारी जी की बेटी का नाम लिया गया है और उसका फोटो भी लगाया गया है, ये गलत है मेरे दोस्तों। इसको आप लोग गलत ना ले कि मैं किसी का सपोर्ट कर रहा हूं और किसी को डिमोरलाइज कर रहा हूं, ऐसा नहीं है। मैं बात सही और गलत का कर रहा हूं। हम सब एक परिवार हैं और जो गलत करता है मैं कहूंगा कि उसके गाने को बिल्कुल ना सुने, उसको बहिष्कार करें, उसके खिलाफ, उसके खिलाफ जो केस करें।
बस यही मुझे कहना था अपने ब्लॉग के माध्यम से कि आप लोग सच का साथ दें, चाहे हमारे अवाम हो, चाहे हमारे दर्शक हो, हमारे फैंस हो, हमारे हमारे पत्रकार भाई हो। चलिए सबको प्रणाम, सबको सलाम, लव you all. जय भारत, जय हिंद। हमारे बहुत सारे सिंगरों ने नाम लेके गाने गाए हैं, लेकिन नाम लेकर गाना गाना कोई बुरी बात नहीं है। जब फोटो हम लगा देते हैं वो बुरी बात है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप लोग ऐसा कभी ऐसा कोई काम ना करें। तो मुझे लगता है कि हिंदी इंडस्ट्री हो या भोजपुरी इंडस्ट्री हो, नाम लेके बहुत सारे गाने बने हैं और भी बहुत सारे गाने हैं जो मुझे याद नहीं या मेरे ध्यान में अभी नहीं आ रहे हैं। तो किसी पर्टिकुलर एक नाम पे गाना बनाना और गाना बुरी बात नहीं है। बुरा तब है कि जब हम नाम लें उस शख्स, उस व्यक्ति का और उसके साथ हम उसका फोटो चिपकाएं, वो गलत है। मैं कहना चाह रहा हूं अभी खेसारी जी की बेटी का नाम भी लिया गया और उसके साथ उसका फोटो भी लगाया गया। इससे पहले मैंने जितने भी गाने गाए हैं, इन गानों में एक नाम है और वो नाम हजारों लाखों करोड़ों लोगों के हो सकते हैं। शीला, मुन्नी, लुलिया, रिंकिया, ये लाखों लोगों के नाम हैं। पर्टिकुलर किसके लिए गाया जा रहा है ये इंडिकेशन नहीं हो रहा क्योंकि किसी का फोटो नहीं लगाया गया है। लेकिन अभी एक जो लड़के ने गाना गाया वो खेसारी लाल जी के बेटी का नाम भी रखा और उसका फोटो भी लगाया, ये गलत है। मैं ऐसा नहीं कि मैं किसी का पक्ष ले रहा हूं और किसी का विपक्ष, किसी को सपोर्ट कर रहा हूं और किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, ऐसा नहीं है। बात सच, सही और गलत की है। हम किसी का नाम लेते हैं और साथ में फोटो लगाते हैं, वो कितना गलत है। इन सारे गानों में किसी का फोटो नहीं लगा और कृति कोई हीरोइन तो है नहीं, अभी मात्र तेरह चौदह साल की वो लड़की है, नाबालिग लड़की है, उसके नाम पे गाना गाते हो और कृति पे गाना गाते तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे ऐसा लगता है। कृति लाखों लड़कियों का नाम है, लेकिन जो फोटो लगा दिया गया है तो ये जाहिर होता है कि आपने डायरेक्ट उसी के लिए गाया है। तो दोस्तों, मेरे बड़े भाई बुजुर्गों, क्या ये गलत बोल रहा हूं मैं? गाना गाइए, किसी भी नाम को लेकर गाना गाइए, लड़की हो या लड़का हो, लेकिन जब फोटो लगा देते हैं तो ये जाहिर होता है, ये साफ इंडिकेट होता है कि आप उसी के लिए गाना गा रहे हो। तो ये कितना गलत है। हर आदमी की इज्जत है, अमीर गरीब छोटा बड़ा, सबके बारे में सोचना चाहिए। अगर हम किसी के बेटी के बारे में, किसी के बहन के बारे में हम उसका नाम लेके या उसका फोटो लगा के गाना गाए तो क्या अच्छा लगेगा? किसी को भी अच्छा लगेगा? बर्दाश्त होगा? इज्जत सबकी है दोस्तों, और इज्जत करना चाहिए। मैंने बहुत सारे ब्लॉग्स देखे, बहुत सारे जो है, अ, इंटरव्यूज देखे, बहुत सारे मैं अपने पत्रकार भाइयों से यही कहना चाह रहा हूं कि भाइयों, गलत तब हो गया है ये, गलत तब है ये कि उस शख्स पंकज जिसका नाम है, उसने कृति नाम लिया, कोई गलत नहीं है, लेकिन कृति का फोटो लगा दिया वो गलत है। आप लोग समझिए, और आप लोगों को भी समझना चाहिए कि व्यूज पाने के लिए, अपने को हाईलाइट होने के लिए क्या यह सही है? किसी के बहन, बहन बेटी का फोटो लगा के और उसके नाम का गाना गाया जाए, ये क्या सही है? आप सब बताइए। नो डाउट आप लोग पत्रकारिता में हैं, आप लोग जो है पत्रकार हैं, रिपोर्टर हैं, नो डाउट आप लोग ब्लॉग बनाइए, न्यूज़ बनाइए, लेकिन आप लोग सच का साथ दीजिए, क्योंकि आपको लाखों लोग देखते हैं। वायरल होने के लिए आप कुछ भी ना बोल दे, गलत सही का आप लोग पहले आंकलन करें कि क्या गलत है क्या सही है। अगर ऐसे ही चलता रहा, अगर यही सही है तो मुझे लगता है कि सारे लोग ने जिन्होंने गाना गाया सब गलत है। तो पत्रकार भाइयों, आपसे भी मुझे मेरा निवेदन है कि आप लोग ऐसे लोगों का सपोर्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि पत्रकारिता, ये न्यूज़, ये हमारे एक देश का स्तंभ है, चौथा स्तंभ है। अगर आप लोग ऐसा करेंगे तो कैसे चलेगा? और किसी बहन, किसी के बहन बेटी के बारे में कोई भी कुछ बोलता है तो उसका कितना हर्ट होता होगा, कितना दुख होता होगा, अंदर से कितनी गुस्से हो, अंदर से कितना गुस्सा आता होगा। तो मैं अपने सभी चाहने वालों से यही कहूंगा कि बिल्कुल निहायत गलत है और आप लोग गलत का साथ बिल्कुल ना दें। ऐसे लोग जो किसी के नाम लेके गाना गाते हैं कोई बात नहीं है, लेकिन नाम के साथ उसका फोटो भी लगाते हैं, ऐसे लोगों का आप लोग बहिष्कार करें।
क्योंकि हम लोग अगर हम लोग अगर जो है गलत का साथ देंगे तो कैसे चलेगा? हम सभी को चाहिए कि जो ऐसा गलत काम करता है उसका विरोध करे, उसका बहिष्कार करे, ताकि आगे चल के कोई भी ऐसा गाना ना गाए, ऐसा दोबारा काम ना करे, उसको इतना प्रताड़ित करे, उसको इतना जो है मैं तो कह रहा हूं कि मैं बहुत कुछ गलत नहीं बोल सकता क्योंकि एक गरिमा है, मैं उस लेवल से गिर के बात नहीं करना चाहता। हर किसी की इज्जत है और सबकी इज्जत खुद की इज्जत समझिए कि हमारे साथ भी हो सकता है, तो ऐसा ना करें प्लीज़। मैं उन सभी चाहने वालों से यही कहूँगा कि प्लीज़।